Subscribe कीजिए यंदी उर्दु शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वैं आप सभी का सवागत है आज की शुड़ा में आपको बताना है आपके Android स्मार्ट फोन में करसर को कैसे अट करते हैं तो in case मालीजे था अकर आपकी स्मार्ट फोन की स्क्रीन काफी लंबी है स्क्रीन लेंद काफी लंबी है तो दोस्तों आप इस कर्सर को यूज कर सकते हैं तो एक ही जगे से आप कहीं भे आपके स्क्रिन पर टाउस कर सकते हैं तो यह देखे जैसे कर इसाल यह देख सकते हैं तो इसके लिए आपको भी एक देघ सकते हैं तो कफी बढ़े है तो जैसे के फॉरेंग सेस्टेंग्स करके बताूंगा तो अगर आपको इसको इनेबल करना है तो जस्ट आप अपनी स्क्रीन पे left या right side slide कीजिए simple से वो cursor आ जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पर आपको click करना है तो जस उस पर double tap कीजिए select हो जाएगा और click हो जाएगा जैसे कहमें आप देख सकते हैं तो यह देखें दोस्तों इस तरीके से तो अगर आप अपको इसको Deactivate करना है तो जसको थोडीदेर के लिए लीफ कीजिए अन्होल कीजिए ओटोमेटीक कीजिए अज़ाएगा युजा करना चाहे तो लेफ्ट राइट साइट आप अपनी स्क्रीन पे स्लाइट कीजिए और इने बल हो जाएगा जहां पर भी आपको सेलेक्ट करना है तो जैसे उस पे एक मरताबार डबल टैप कीजिए वो सेलेक्ट हो जाएगा ओके हो जाएगा तो काफी बढ़िया मौस टच करसर है दोस्तों आपके डिवाइस के लिए तो अगर आपकी स्क्रीन की जो साइज है दोस्तों काफी नहीं है तो आप इसको easily use कर सकते हैं अब one-handed mode इसको जोब दोस्तों यूज़ कर सकते हैं जैसे जहां पर देख सकते हैं तो ज़्यादा कुछ है ने दुस्तों इस वीडियो में बताने के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और subscribe कीजिए मिलते है झाल निए उन्यूंट धिर दो क्यों कि आए लायं झाला प्राज़ को अए आए.